विधानसभा चुनाव के अहम घोषणा से पहले राज्य सरकार ने राज्य के सभी विधायकों के लिए खजाना खोल दिया है। राज्य सरकार के सभी दो सौ तिहत्तर विधायकों को 218 करोड़ रुपए बतौर विधायक विकास निधि के रूप में दी जा रही है। इस संबंध में शुक्रवार को सरकार ने एक शासनादेश जारी किया है। हालांकि विरोधी दल के विधायकों को शक है कि सरकार ये रकम उन्हें आचार संहिता लागू होने से पहले देगी। राज्य में विधानसभा चुनाव कराने की तैयारियों का मुआयना करने के लिए केंद्रीय सूचना आयोग दौरे पर है। शुक्रवार को आयोग ने पुलिस अधिकारियों, मुख्य सचिव सहित विधानसभा चुनाव से संबंधित तमाम विभाग के प्रमुख अधिकारियों के साथ बैठक की। आयोग ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से मुलाकात की। इधर राज्य सरकार ने सत्ताधारी और विपक्ष के विधायकों के लिए दो सौ अठारह दशमलव चालीस करोड़ रुपए की विधायक निधि जारी की। निधि बंटवारे में सरकार पर किसी भी तरह के भेदभाव का आरोप नहीं लगे, इसके लिए सरकार ने सत्ताधारी और विपक्षी दलों के विधायकों को यह विकास निधि देने जा रही है। वित्त विभाग ने राज्य के सभी विधायकों को 80 लाख रुपए की एक समान विकास निधि बांटी है। मुंबई के 36 विधायकों को अट्ठाईस दशमलव अस्सी करोड़ रुपए की विकास निधि मिल रही है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के प्रभाव वाले थाने क्षेत्र को कुल चौदह दशमलव चालीस करोड़ रुपए की विकास निधि दी है। उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के नागपुर जिले को 8 करोड़ रुपए और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के प्रभुत्व वाले पुणे जिले को सोलह दशमलव अस्सी करोड़ रुपए की विकास निधि मिली है। वित्त विभाग ने रुपए के विकास निधि भी वितरित की है। राज्य सरकार ने निर्दलीय विधायक हितेंद्र ठाकुर, क्षितिज ठाकुर, गीता जैन को भी खुश करने का काम किया है, ताकि विधानसभा चुनाव के बाद अगर मदद की जरूरत पड़े तो इन विधायकों के मन में असंतोष का माहौल ना हो। Desk report, Bombay Leaks.